Hello everyone, a very good morning to all of you. मैं नीरज आप सभी लोग का स्वागत करता हूं Nk gs study पर। और इस वीडियो में हम लोग बिहार पुलिस के ड्राइवर का जो एग्जाम होने वाला है उसी के रिगार्डिंग जो हमारा प्रैक्टिस सेट चल रहा है उसी को हम लोग देखेंगे। और आप लोग सभी लोग क्वेश्चन को सॉल्व करके और कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर बताएंगे कि आपका कितना मार्क्स आया है, ताकि आप लोगों को भी अपना लेवल पता चल पाए कि आपकी तैयारी जो है कहाँ तक हुई है। ठीक है, तो चलिए वीडियो में हम लोग आगे बढ़ेंगे। सब उसके पहले थोड़ा सा मैं बता दूँ कि ये जो मैंने सेट तैयार किया है इसमें लगभग क्वेश्चन जो है हर एक विषय से मैंने डाल दिया है। हिंदी से भी क्वेश्चन है, पॉलिटिकल साइंस से भी क्वेश्चन है, इतिहास से भी क्वेश्चन है, बिहार से भी जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि ये सेट आपको अच्छा लगेगा। और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए आप लोग इसका आंसर मुझे जरूर कमेंट में बताएंगे, मतलब अपने मार्क्स को जरूर बताएंगे कमेंट में। ठीक है, और कोई क्वेरी रहता तो वो भी कमेंट में मुझसे आप पूछ सकते हैं। तो देर नहीं करते हुए चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? ठीक है, इसके ऑप्शन है ए नंबर प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी उपराष्ट्रपति, डी विरोधी दल का नेता यानी कि विपक्ष का नेता। तो आप मुझे इसका आंसर बताएंगे। चलिए, इसका आंसर जो है वो थर्ड होगा, यानी कि उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो राज्यसभा के अध्यक्ष होते हैं और इन्हें सभापति भी कहा जाता है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ से। और ये क्वेश्चन है, राज्यसभा के नामांकित सदस्यों की संख्या निम्न में से कितनी होती है? ठीक है, आपको पता होगा कि राज्यसभा में जो है इलेक्शन चुनाव के थ्रू भी यानी जो सदस्य होते हैं उनको भी राज्यसभा में भेजा जाता है। ठीक है, और कुछ लोगों को जो है मनोनीत भी किया जाता है, नामांकित भी किया जाता है, नॉमिनेट किया जाता है डायरेक्टली उनको, वो पॉलिटिकल बैकग्राउंड से नहीं जुड़े तो भी उनको बुलाया जाता है। तो ये क्वेश्चन है, अब इसका आंसर आप मुझे मुझे बताएंगे। तो इसका हम ऑप्शन है जो है ए नंबर दस, बी नंबर ग्यारह, सी नंबर बारह, डी नंबर तेरह। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा सी यानी बारह। बारह लोगों को जो है राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा नामांकित किया जाता है, नॉमिनेटेड किया जाता है। और अभी बात करें तो अभी हाल ही में एक जो पर्सन काफ़ी नॉमिनेटेड जिनको किया गया, काफ़ी न्यूज में रहे हैं, वो है भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई। ठीक है, उनको जो है नामांकित किया गया है राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा कि अभी कुछ दिन पहले काफ़ी वो न्यूज में आए थे। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम क्वेश्चन की तरफ कि भारतीय संसद के कौन से अंग है? ठीक है, भारतीय संसद के कौन से अंग है? इसका ऑप्शन है लोकसभा और राज्यसभा, बी नंबर राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा, सी नंबर प्रधानमंत्री लोकसभा और राज्यसभा, डी नंबर उपराष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा। तो आप मुझे बताएंगे इसका आंसर।
चलिए, इसका आंसर जो है वो बी होगा, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, इन तीनों को मिला के ही जो है भारतीय संसद का निर्माण होता है, ठीक है। और अगर बात करें हम लोग भारतीय संविधान के, तो पांचवें भाग में जो है संसद के बारे में जिक्र किया गया है। भारत के संविधान के पांचवें भाग में जो है आर्टिकल नंबर सेवेंटी नाइन से वन, वन डबल टू यानी कि 122 तक जो है उनका जग, जिक्र किया गया। इस अनुच्छेद में जो है भारत के जो जितने सारे संसद से रिलेटेड पावर है उनके बारे में इसमें बताया गया है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है प्राथमिक क्षेत्र में आता है, ठीक है, किसको प्राथमिक क्षेत्र में, ये अर्थव्यवस्था से क्वेश्चन है। तो पहला है कृषि क्षेत्र, दूसरा है संचार क्षेत्र, तीसरा है परिवहन क्षेत्र, चौथा जो है औद्योगिक क्षेत्र। इसका आंसर जो होगा वो फर्स्ट नंबर होगा, यानी कि कृषि क्षेत्र को जो है प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। और जैसे संचार क्षेत्र हो गया इसको थर्ड क्षेत्र में रखा गया है, परिवहन और जो औद्योगिक क्षेत्र है इसको सेकंड में रखा जाता है, ठीक है। तीन जो है मुख्य रूप से जो है अर्थव्यवस्था के सेक्टर होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि हरित क्रांति को निम्न में से और किस नाम से जाना जाता है। पांचवा क्वेश्चन हमारा है, हरित क्रांति को निम्न में से किस और नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है खाद्य उत्पादन क्रांति, दूसरा है सिंचाई और खाद्य क्रांति, तीसरा है बीज खाद्य और सिंचाई क्रांति, चौथा है कृषि औद्योगिक क्रांति, ठीक है। तो इसका आंसर मुझे आप लोग बताएंगे। इसका आंसर जो है थर्ड होगा, यानी कि बीज खाद और सिंचाई क्रांति के नाम से भी हरित क्रांति को जाना जाता है, यानी कि हरित क्रांति में इन्हीं तीनों चीज़ों पर ज़्यादा फोकस किया गया था। अब अगर हम बात करें कि भारत में जो है हरित क्रांति का जो शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में हुआ था, और इसका जो हरित क्रांति के जो जनक है भारत में वो एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है, ठीक है। उनको ही भारतीय भारतीय हरित क्रांति का जनक कहा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। प्रकाश का वेग पहली बार किसने मापा था, ठीक है, क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। प्रकाश का वेग पहली बार किसने मापा था? पहला ऑप्शन है गैलीलियो, दूसरा न्यूटन, तीसरा आइंस्टाइन, चौथा रोमर। इसका आंसर बताएंगे मुझे आप। इसका आंसर जो है डी नंबर होगा, यानी कि रोमर होगा। रोमर ने सोलह सौ सत्तर ईस्वी में सबसे पहले बताया था प्रकाश के वेग के बारे में कि प्रकाश का वेग जो है एक जीरो सेकेंड के लगभग बराबर में भी काफ़ी दूरी तय कर लेता है, ठीक है। तो ये हो गया। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं आगे। हिंदी से क्वेश्चन ये है कि अतिरिक्त शब्द में कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ है, ठीक है। अतिरिक्त शब्द में कौन सा उपसर्ग जुड़ा है, इसका आंसर है ऑप्शन है अ, हाँ सॉरी माफ कीजिए, हाँ इसका ऑप्शन है ए नंबर अ, बी नंबर अति, सी नंबर त और डी नंबर इति, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा बी नंबर, यानी कि अति। आपको पता होगा उपसर्ग उसको कहते हैं जो किसी शब्द के पहले लगता है, उसे हम लोग उपसर्ग के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे अति अलग है और रिक्त अलग है और इन दोनों के सबसे मिला है अतिरिक्त, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और यह कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, ठीक है। इसका ऑप्शन है स्वर, दूसरा वर्ण, तीसरा व्यंजन, चौथा ध्वनि। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा वर्ण, ठीक है। वर्ण जो है भाषा की सबसे छोटी इकाई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और ये है कि लक्षद्वीप समूह जो है किस प्रकार के द्वीप है, यानी कि जितने सारे हम लोग के जो द्वीप होते हैं, द्वीप उनके सबके अलग अलग टाइप्स होते हैं, किस प्रकार का होता है। तो ये जो है लक्ष्य द्वीप समूह जो है किस प्रकार का द्वीप है, ऑप्शन आपके सामने है ज्वालामुखी द्वीप, दूसरा है प्रवाल द्वीप, तीसरा डेल्टा द्वीप, चौथा अपतटीय द्वीप। तो इसका आंसर जो होगा वो बी नंबर होगा, यानी कि प्रवाल द्वीप, यानी कि जिसको कोरल भी कहा जाता है, कोरल द्वीप कहते हैं। तो लक्षद्वीप समूह जो है कोरल के द्वारा बनाया गया एक द्वीप समूह है। कोरल्स क्या होते हैं, तो एक सूक्ष्मजीव होते हैं जो समुद्री जीव पर एक प्रकार के होते हैं और इसमें क्या होता है कि ये लोग कुछ ऐसे रीफ का निर्माण करते हैं जिसमें कि कैल्शियम कार्बोनेट होता है और उनकी तरह ये कैल्शियम कार्बोनेट धीरे धीरे करते करते चट्टान का एक रूप धारण कर लेता है। तो लक्षद्वीप समूह जो है उसी प्रकार का एक द्वीप है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सहारा रेगिस्तान कहाँ स्थित है? काफ़ी क्वेश्चन इजी ये क्वेश्चन है, ठीक है। पहला ऑप्शन है कनाडा, दूसरा अफ्रीका, तीसरा ऑस्ट्रेलिया, चौथा अमेरिका। तो इसका आंसर शायद आप सभी लोग को पता होगा, इसका आंसर जो है बी होगा। अफ्रीका में जो है सहारा रेगिस्तान जो है दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। और संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूनाइटेड नेशन काफ़ी न्यूज में रहता है हमेशा, और तो इसके लिए मैंने ये क्वेश्चन डाल दिया है। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन है न्यूयॉर्क, दूसरा है हेग, तीसरा है जिनेवा, चौथा है पेरिस। तो इसका आंसर जो होगा वो न्यूयॉर्क होगा, ठीक है। अब 1945 ईस्वी में जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का जो है स्थापना की गई थी, जिसमें बहुत सारे देशों ने मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन तैयार किया था और इसी के अकॉर्डिंग बहुत सारे जो है वर्क किए जाते हैं। इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बाद में बता दूंगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मैं बढ़ता हूँ और ये है भारत का, भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने है राणा प्रताप सागर, दूसरा है गोविंद सागर, तीसरा है बुलर झील, चौथा है बैकाल झील। तो इसका ऑप्शन, इसका आंसर जो होगा गोविंद सागर जो है भारत के सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और यह है कि सोल्डर जो है किस धातु का मिश्रण होता है, ठीक है। मिश्र धातु यानी किस मिश्रण, आपको पता होगा कि मिश्र धातु को कहते हैं हम लोग। तो सोल्डर किस धातु का मिश्रण, तो इसमें इसका ऑप्शन है आपके सामने टीन और जिंक, कॉपर और जिंक, टीन और लेड और जिंक और लेड, ठीक है। तो इसका आंसर जो है जी फोर नंबर होगा, यानी कि जिंक और लेड होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अशोक के अधिकतर शिलालेख किस लिपि में लिखे गए हैं? ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये ऑप्शन आपके सामने है, ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, देवनागरी लिपि, यूनानी लिपि। तो आंसर मुझे बताएंगे आप लोग, और ये इसका आंसर होगा ब्राह्मी लिपि। ब्राह्मी लिपि में अधिकतर जो है अशोक के शिलालेख लिखे पाए गए हैं और ब्राह्मी लिपि जो है बाएं से दाहिने तरफ लिखी जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय किस वंश के दौरान बनाया गया था? ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नालंदा विश्वविद्यालय किस वंश के दौरान बनाया गया था? इसका ऑप्शन है मौर्य वंश, गुप्त वंश, कुषाण वंश और पाल वंश। ठीक है, तो इसका आंसर होगा थर्ड नंबर कुषाण वंश। इनके ही वंश में जो है नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किया गया था। और कुषाण वंश की बात करें तो इसके एक राजा हुए कनिष्क, जो कि काफ़ी मशहूर है कुषाण वंश के शासन में। ठीक है, काफ़ी इन्होंने सत्ता को अपने बहुत अच्छे तरह से संभाला था। तो ये आप याद रखेंगे, कनिष्क जो है कुषाण वंश से संबंधित है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगे तो दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो कैसा रहा कमेंट कर मुझे जरूर बताएंगे। ठीक है, हो सकता है आप अपने स्कोर को भी मुझे कमेंट में कर दें ताकि दूसरे लोगों को भी समझ में आ जाए। ठीक है, और चलिए अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं। अब तब तक के लिए गुड बाय।